1990 के दशक में कश्मीर में कश्मीरी पंडितों के खिलाफ जुर्म होने शुरू हो गए। करीब 90 प्रतिशत से भी ज़्यादा पंडित वहाँ से पलायन कर गए। 21 मई उन्नीस सौ इक्यानवे में Rajiv Gandhi के ऊपर सुसाइड बॉम्बर ने हमला किया, जिससे उनकी जान चली गई।
Rajiv Gandhi अगले चुनाव के प्रचार के लिए तमिलनाडु के श्री परमबुदूर पहुँचे थे। वहीं पर एक महिला जो सुसाइड बॉम्बर थी, उसने उन्हें माला पहनाई और पैर छूने के बहाने नीचे झुककर बम का बटन दबा दिया। इस धमाके में Rajiv Gandhi के साथ चौदह अन्य लोग की जान गई तथा 40 से भी ज़्यादा बुरी तरह से घायल हुए।
पीवी नरसिम्हा राव भारत के अगले प्रधानमंत्री बने, लेकिन उनके प्रधानमंत्री बनने के बाद ही भारत में हिंदू मुस्लिम दंगों का दौर सा चल पड़ा। उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत में लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन जैसे आर्थिक सुधार हुए। भारत में मिडिल क्लास वर्ग का उदय हो रहा था और कंज्यूमर गुड्स की फैक्ट्रियाँ लग रही थी। उन्नीस सौ में हमारे प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी ने पाकिस्तान से संबंध सुधारने चाहे। पाकिस्तान के तत्कालीन प्रधानमंत्री नवाज़ शरीफ के साथ हमारे देश ने लाहौर पीस डिक्लेरेशन का समझौता किया, लेकिन इसके तुरंत बाद ही पाकिस्तान ने हमें धोखा देकर हम पर युद्ध कर दिया, जिसे कारगिल युद्ध का नाम दिया गया।
मई 1999 में कश्मीर के कारगिल डिस्ट्रिक्ट में भारत पाकिस्तान के बीच एक बार फिर युद्ध हुआ। भारतीय एयरफोर्स ने इस युद्ध में अपना दम दिखाया। इस युद्ध में बड़ी संख्या में रॉकेट और बमों का इस्तेमाल हुआ। भारतीय वायुसेना का मिग 27 और मिग 29 ने अपना करतब दिखाया। बहुत जल्द ही पाकिस्तान ने अपने घुटने टेक दिए।
मई 2000 में अमेरिका के प्रेसिडेंट बिल क्लिंटन भारत आए। इससे भारत और अमेरिका के संबंध में बहुत ज़्यादा सुधार हुआ। उसी साल गुजरात में भीषण भूकंप आया, जिसमें तीस हज़ार लोगों की मौत हो गई। नवंबर 2000 में छत्तीसगढ़, झारखंड और उत्तराखंड ये तीन नए राज्य बने। 2002 में Godhra kand हुआ।
27 फरवरी 2002 को गुजरात में Godhra शहर में एक karsevकों से भरी रेलगाड़ी में मुस्लिम समुदाय द्वारा आग लगा दी गई, जिसमें 90 यात्री मारे गए। इसके बाद पूरे गुजरात में हिंदू मुस्लिम दंगे भड़क उठे।
2004 में कांग्रेस की दोबारा जीत हुई। manmohan singh भारत के अगले प्रधानमंत्री बने, जिनका कार्यकाल 10 सालों तक चला। 2006 में अमेरिका के president George W Bush Bharat आए और India अमेरिका ने न्यूक्लियर वेपन एग्रीमेंट साइन किया। 2008 में भारत ने मून पर अपना पहला मिशन चलाया, लेकिन उसी साल एक ऐसी घटना हुई जिसने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया।
26 नवंबर 2008 को मुंबई में लश्कर तैयबा के 10 आतंकवादियों ने मुंबई में घुसकर चार दिनों तक गोलीबारी और बम विस्फोट को अंजाम दिया। Taj hotel, Chhatrapati Shivaji terminal, Oberoi Trident, Leopold cafe, Cama hospital, Nariman house, metro cinema, Times of India building में एक के बाद एक हमले हुए। 29 नवंबर को एनएसजी ने ऑपरेशन ब्लैक टोमेटो चलाकर इसका सफाया किया।
2010 में भारत में commonwealth games होने थे। इसके बाद क्या हुआ जानने के लिए देखें कल यानी 15 अगस्त को हमारा मेगा एपिसोड। तब तक के लिए अलविदा, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत। और हाँ, एक बात तो मैं बोलना भूल गया, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आपको इंफॉर्मेशन और एजुकेशनल वीडियो मिलती रहे। Thank you.